आपका हमारे नए वीडियो में तो ये वीडियो एट्थ क्लास के लिए है और एट्थ क्लास का हम पन पढ़ेंगे आज 10 चेप्टर जिसका नेम है विजुलाइजिन सॉलिड सेपस है ये बात आपको धियान में रखने है कि जिन वस्तून को हम महسوس कर सकते हैं जो डैली life में उनको हम सॉलिड सेबहोते हैं अपनी बुक हो गई ये सारी जीज़ हम फीन कर सकते हैं तो इनी को हम क्या बोलते हैं? Solid shape होते हैं. पहले तो यह बात ध्यानक नहीं है. अब देखिए, shape में क्या आता है? एक 2D shape आती है, और एक आती है अपनी 3D. 2D और 3D से मतलब क्या आता है? D का मतलब होता है अपना dimension. क्या होता है dimension? 2D और 3D से मतलब क्या होता है? देखिया. 2D में कौन-कौन से shapes आती हैं? 2D में अब सेक्स की बात करें, तो अपना triangle आ जाता है, अपने quadrilेटर आ जाते हैं, आफदेन क्या आ जाता है? अपना pentagon आ जाता है, वो सारी चीज़ें सीखें अंदर आती है, जो polygon का आपने कभी topic पढ़ा होगा, जो polygon होता है, वो सारी के सारी क्या होता है? 2D shapes होते हैं. तो triangle की बात करूं, quadrilेटर के अंदर square, rectangle, सारी चीज़े आ गई, तो इस सारी होती है अपनी 2D shapes. जैसे triangle में अपने कौन-कौन से triangle होते हैं, isoscalous triangle, equilator triangle, या right angle triangle, जितने भी triangle होते हैं, सारे 2D shapes हैं, ऐसे अगर quadrilेटर की बात करें, तो इसमें square, rectangle, trapezium, जो भी अपने आते हैं, सारे इसमें क्या हैं अपने, quadrilेटर जो की क्या है? 2D shapes हैं. जो सिर्फ 2D shapes क्या होते हैं, जो सिर्फ 2D shapes क्या होते हैं, जो सिर्फ 2D shapes हम board पे लिख सकते हैं, board पे लिखा जाएगा, बाहर नहीं आ सकता triangle, अगर बाहर आसे triangle आपको दिख रहा है, मेरे हाथ में पकड़ा हूँ ट्राइंगल, तो triangle नहीं है, अब भी बताऊंगा वो क्या बोलेंगे उसको, 3D shapes की बात करें तो 3D shapes जैसे हम daily life जिनको हम क्या कर सकते हैं, feel कर सकते हैं, वो होते हैं pyramid and prism, अब क्या होते है pyramid and prism, और जो भी क्या है 3D shapes के बारे में, में बात की, match की, books की, आपके, सब जी जो की mobile हो गया, जिनको हम feel कर सकते हैं, उनको हम 3D shapes बोलते हैं, तो कभी भी जैसे क्यूसन आ गया, इसके अंदरा cylinder बागे रहा सब कुछ आ जाते हैं, वो अभी बात करेंगे कैसे, और आप से पूछूँगा कि कौन से 2D shapes और कौन से 3D shapes है, की से बता है, कई बच्चों को इथनीं अच्छी तरीके से आता है, क्यों अब जिनिद्गी में नहीं बोलेंगे, कहीं तो नहीं आता है, तो दोबार से देख लिजे, पिरामीड क्या होता है, पिरामीड, ऐसी 3D shapes, जिसका base तो होता है, नीचे कुछ ना कुछ बेस होगा, जो नीचे की साइड होगा, उपर उस बेस को हम क्या करेंगे, उपर की साइड एक डोट पे मिला देंगे, एक क्या मिला देंगे, इस पर डोट पे मिला देंगे, कोर्णर पे मिला देंगे, तो उसको हम क्या बोलेंगे, पिरामिड नीचे कैसी भी सेप आ सकती है, नीचे अगर triangle आ गया एक अपना base, अगर नीचे ट्रिबू जा गया, triangle आ गया, इनको एक point पर बीला देते हैं उपर, तो यह अपना क्या बन जाता है, pyramid बन जाता है, अगर नीचे मान लीजे square आ गया अपना, नीचे माली जी मैंने square लिखा यहां पे और इनको अपन ने क्या मिला दिया उपर एक vertex पे मिला दिया तो ये भी अपना क्या बन गया पिरामीड बन गया ऐसे ही मैं बात करूँ नीचे अगर circle हो और circle को हम मिला दे उपर एक vertex पे ये भी अपना क्या बन गया, पिरामिड बन गया, लेकिन इनके लिए एक अलग से नाम दिया गया है, क्या नाम है देखिए, हमेसा ध्यान रखिएगा, पिरामिड में क्या होता है, नीचे बेस कैसा भी आ सकता है, नीचे स्क्वार आ सकता है, पेंटागन आ सकता है, कुछ भी में मिलते हैं, ट्राइंगल के फेस में मिलते हैं, त्रिबुज के फेस में मिलते हैं, ऐसे इसकी बात की तो नीचे हाँ पर ट्राइंगल जैसे पेंटागन की बात करूँ मैं, नीचे मा लीजे, पांच साइडों का पेंटागन आ गया, ये लो, इनको भी उपर मिला दो, इनक ट्रायंगल है पीरामिड इसकी बात करें कि नीचे क्या आ गया पना इसको क्या बोल son सुर्किल्र प्रामिड लेकिन क्या बोलते हैं कौन वोलते हैं आपको याद ठीक है, हमेसा धाना किय série गाए नीचे कैसा भी फेस आज है, उनको हमें अगर कोर्णनर पे मिला दिया उनको, जैसे उनको कॉर्णनर पे मिला देंगे वो अपना क्या बन जाएगा, पिरामीड बेना है, जैसिसे मालीजी अगर इसको कॉछेप्स जाता हो, अपने को खोलना हो उपर तो क्या बन जाता है पिरामिड कि it has base but not have top इसका top नहीं होता है, top एक vertex होता है, prism की बात करो तो देखिए, just इससे opposite क्या होता है, कि इसके अंदर क्या होता है, base तो कुछ न कुछ होता है, base तो चलिए जैसे माल लिए ट्राइंगल आ गया, top भी इसमें क्या होगा, जैस सबको मिला दिया 90 डिग्री के अंगल पर ऐसे, और सबको मिला दो, क्या बन जाता है अपना, prism बन जाता है, ऐसे ही मैं बात करूं यहाँ पे, नीचे माल लिजे, square है, ठीक है, उपर भी बने यहाँ पे square ले लिया, इनको मिला देते हैं, जैसे इनको मिलाओगे, क्या बन देते हैं, तो यह भी क्या बनेगा, अपना prism बनेगा, ऐसे ही मैं और भी जैसे नीचे माल लिजे, circle आ गया, यहाँ पे, circle आ गया, यहाँ पे देखे, नीचे circle आ गया, अब side भी circle आ गया, दोनों को मिला दो, ठीक है, कि up और down side, दोनों side सेम रहे, अपना base और top अगर सेम रहता है, तो उनको 90 डिगरी पे मिला दो, क्या बन जाते हैं, एक prism बन जाते हैं, अब इसको नाम दिया गया है, जैसे इसको नाम दे तो नीचे triangle था, तो इसको क्या बोलेंगे, triangular prism, क्यों नीचे तो triangle है, बाद में मिला रखाए, इसके नीचे square था, तो अब इसको क्या प्रीड़़ लेकिन आपको पता है, यह क्या वाद है, यह क्योब भी है, तो square prism में क्या होता है, Immさい इसको अलग से नाम दिया गया है, इसको हम देखें, तो यह होता है, rectangular prism, लेकिन इसको हम और क्या बोलते हैं, , cuvoid से भी इसको बोला जाता है, तो अगर rectangular prism पूछτε तो बिखिए अपना क्या क्यूब कि वह था है इसको मोते हैं रहते हैं उनको थो हम पिरामीड बोलते हैं प्रिज्म कौन से होते हैं प्रिज्म वह होता है जिसका टोप और बेस दोनों सेम रहते हैं और इनको match किये रहते हैं तो इनकी definition जो है आपको PDF की द्वारा मिल जाएंगी अगर आपको definition नहीं लिखनी आती है तो इसको लोग के जरीए आपको PDF भेज दी जाएंगी तो उनकी आपको definition भी लिखे लेना अब इनके बारे में कुछ चीज़े और देख लेते हैं देखिया इसमें आता है face vertex और age की बाद f का मतलब face आएगा वी का मतलब vertex होगा और e का मतलब अपना age होगा ठीक है अब देखते है face vertex edge की बाद इसके अंदर तो सबसे पहले हम बात करें triangular prism की triangular pyramid की sorry तो triangular pyramid के अगर हम face देखें तो एक साथ तो नीचे इसके face है देखें काउंट करते हैं नीचे वह है triangle है upside ऐसे triangle मिले होए हो इस पे ठीक है जैसे प्राइमिंट मिले होए हैं तो क्या करना है अपने को सबको count करने ना 1 2 3 और नीचे 4 तो अपने face कितने बन गए 4 face क्या होते हैं जैसे रूम है इस रूम में इस दिवार बे बोल्ड लगा है तो यह पूरा का पूरा यह क्या बन गया face बन गया पीछे वाला face हो गया यह वाला upside face downside face यह face होते हैं चीक है तो यह बात थी face की बात करूँ मैं अब कौन स्क्वाइर प्रामिट की अच्छा इसके face देखे हैं हमने vertex बूल गए vertex क्या होते हैं vertex कोना जैसे इस कोने में कोना दिख आपको इस कमरे के कोना वह कोने होते हैं तो इसमें कोने देखे तो अपन देखो गए यह हैं कोने जो क्या होँरे बिलकूल है enrice ने कते हैं वान टू थ्री फॉर कितने स्में कोने मतए वन एक किनारे चिनारों का मतलब यह जो लाइने जा रही हैं ना आप сама डा वोते हैं तो फेस वर्टेक्स एज कितने बन गए 446 तो अगर आपको क्यूशन पूछ ले जाए कि पहले पिरामीड क्या होता था तो पिरामीड आप आप आराम से बता सकते हो कि एक बेस होता है पिरामीड के अंदर और उपर साइड एक वर्टिक्स में मैच होते हैं उसको क् face vertex age कैसे बना, इनको क्या कर दिया, नीचे वाला face, oh sorry, जो flat surface होती है, उसको face मोलते है, तो हमने count कर लिया, vertex की बात है, तो vertex अपना क्या होता है, बिल्कुल कोने होते हैं, वो हमने count कर के बता दिये, और edge की बात है, तो edge क्या होते हैं, अपने किनारे होते हैं वो भी अपने इसमें बताती है इसकी बात करें स्क्वाइर प्रामिट की तो फेस वर्टेक्स से इस देखते है अपन देखिए फेस नीचे वाला है यह वाला नीचे फेस है क्या है इसक्वाइर प्रामिट है तो नीचे फेस है एक स्क्वाइर इसक्व तो नीचे स्क्वाइड है अब सायल को क्या कर देंके सारे क्या चाइँड से तो एक बात करें तो यहाँ तो घ्रामीड में क्या होता है ध्यानांकिएगा एक बात हमेचा है द्यानाक निए आपको पिरामिड में क्या होता है जितने face होते हैं उतने ही vertex होते हैं ठीक है यह बात ध्याना जाएगी आपको और एक बात हमेशा इसका इंदर एक formula होता है face के लिए n vertex के लिए n plus 1 और edge के लिए 2N होता है यह बात हमेशा ध्यान रखिए कि नीचे जो face अगर triangle है तो ट्राइंगल के कितनी साइड है तो 3 में एक plus कर दो नीचे वाला है जो n इसको n बोलते हैं तो 3 में एक ID कर दिया कितने अपने 4 तो age 4 vertex में भी 3 में ID कर दो 4 यह भी 4 और 2N का मतलब नीचे 3 है तो 3 को 2 से multiply कर दिया अपना कितना होता है 6 तो वो रहा 6 यहां पर यह रहा 2N का मतलब क्या होता है कि नीचे जो save दी है उस side card क्या कर दो 2 गुणा कर दो 6 इसमें भी आसे कर तो square था square में 4 side होती है तो 4 में 1 plus कर दिया face 5 4 में 1 plus कर दिया vertex भी 5 और 4 का double कर दो 8 8 इसके edge तो यह अब धाना किएगा normal से अब देखिएगा जो यह होता है कौन यह pyramid नहीं होता है लेकिन आप क्या करते हैं इनको समझने के लिए इसको हम बोल देते हैं कि यह एक pyramid है अब देखिए क्या होता है इसके अंदर pyramid के अंद आता है रोड़ता है दूसरी बात vertex की बात करें कर तो vertex इस पे कोना एक होता ही यह रहा और edge इसमें zero होते हैं edge निच्थे होता तो ऐज जो घूमा वह रहता है जो नीचे दिखता आपको कि नीचे जोjkerival hargis hasam ऊपसाइड ऐसे होता है, जोकर की टोपी के देखियोंगे, आपने उसमें एज तो रहता है, इक गुमें किनारे, ये एज नहीं है, जहना रखिएगा, ये एज थोड़ी है, यह तो मैंने एक डाइग्राम बनाया है, यहाँ पर एज थोड़ी होता है, इस वहने नहीं होता है एज इसमें 0 होते हैं तो इसके face vertex और edge कितने होंगे 0 होंगे बात करें इनकी triangular prism की तो face vertex देखते हैं चलिए फटा फट से बताइए face कितने हैं downside है triangle upside है triangle अब इसमें क्या होता है देखना यह जुड़े रहते हैं किससे rectangle से pyramid तो देखो कैसे जुड़ता है नीचे अगर square आगया तो उपर triangle से द्वारा जुड़ जाता है यह किससे जुड़ते हैं देखिए यहां पर triangle है यहां पर triangle है यह rectangle के द्वारा जुड़े वे हैं या फिर इसको parallelogram बोल दो चाहिए इनके द्वारा जुड़े वे हैं यह आपस म रहा हूँ इनको क्या करो आप creative mind से सोचो एकदम 3D सेप में लिया हो इनको बाहर की साइड नीचे है triangle उपर triangle है इनको match किया हूँ है तो कितने अपने पास face होंगे इसके 5 face होंगे confirm आप count करके देख लिजेगा एज की बात करें तो 1 2 3 4 5 6 6 इसके vertex होंगे sorry एज की बात करते हैं चलो 1 2 3 तो यह रहे 3 और 3 6 7 8 9 एज कितने होते हैं इसके 9 होते हैं ठीक है तो एज इसके क्या पतार लग जिए हमें 9 होते हैं आपको simply याद रखना है cube की बात करूं face vertex age तो cube अगर आप बैठे हो जिस कमरे में उसी को देख लो आपकी जो face होंगे वो 1 2 3 4 5 6 जो दिवारे हैं आपकी वो छत और first भी उसमें count होता है क्यों यह भी face होते हैं 6 होंगे vertex की बात करोगे तो कोने count कर लिजे 1 2 3 4 5 6 7 8 तो ठीक है यह भी 8 होते हैं और age की बात करो तो यह count कर 11 12 ठीक है मैं क्या बता रहा हूं समझ गए अब जो एक किनारे आ रहे हैं इनको क्या बोलेगा अपन एज तो यह होते हैं 12 ऐसे अगर क्यूबोइड की बात करूं में तो क्यूबोइड और क्यूब में बिल्कुल सेम चीज होती है यह क्या होते हैं सेम होते हैं face vertex और edge cylinder में देखिया स्लेंडर में अगर face की बात करने तो face इसमें upside or downside दो होते है flat एक भी होता है बीच में होरा होता है जिसको count नहीं करते है कि वह गूमा वा रहता है लेकिन घूमा रहता है तो दो ही face मानते है vertex की बात करें तो zero होता है इसमें vertex है नुकूला कहीं पे जो चुबने वाला सा नहीं है कहीं भी और age की बात करें एज भी इसमें जीरो रहते हैं बच्चे सोच रहें कि इन वह एज क्यों नहीं लिया तो यह एज घूमें हो एसके और कई बच्चों के मिनमन में एक उसर यह यह भी तो एज है एज नहीं है एक्च्वल में डंक से आप सिलिंडर को बहार देखिए ऐसे वह एज तो घूमा हो है पूरा फेस ऐसे लाइन तोड़ी खिची हुई है नहीं है ना यह तो यहां डाइग्राम बनाने के लिए यहां पर लाइन ड्रो हुई है ठीक है तो यह यह आप याद रखिएगा अब एक यूलर फॉर्मुला ओर याद रखेगा चोदा मिनट का यह बनाया भी देखिया यूलर फॉर्म लागा यूलर्स फॉर्मुला यह बोलता है कि एप प्लस वी रहेगा वह एपलस के बरापर रहेगा कि फेस और वर्टेक्स को जोड़े व इसमें लगाते हैं face एक vertex अपना एक और e plus two मतलब zero plus two 1 और one two और यह भी two 2 बराबर दो सभी है इसका वामने सभी निकाल है किसी पे भी लगाए गाए चैसे इस पर लगाते है face और vertex को add कर दो और add कर दो a plus B e plus two यह भने लगए 10 और eb 10 तो हमारा क्या है लागू होता है, ऐसे ही मैं बात करूँ इस पेर की, इस पेर क्या होता है, इस पेर में कुछ भी नहीं लगता है, जैसे बोल होगी अपनी, फुटबोल, या फिर गेंड और टेनिस की, उस पे फेस भी जीरो होता है, वर्टेक्स भी जीरो होता है, और एज भी जीरो होता है, क आज के लिए इतना ही धन्यवाद